अब यह उनलोग देख रहे हैं, NCRT एक जज़साई 6.4 में से थर्ड वाला कॉर्शन देख उसमें एक फिगर में दिवी है, फिगर को बेरे ट्रॉक कर देते हैं कौन सा शीप है यह? रखेजिया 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 नेमिंग जो भी दिया उसको LGBT में लित्ले करें रहांपर A, B, C and B देन डाइगो उसको जएंट किया हुआ है उसको भी जएंट कर दिया यहांपर जो जुद दिया उसको देंगे पते है, इसमे कहा किया है तो बीवन बेसे बिखाँ इना फिगर 4.174 AB, BC and D, BC एक अपने के समय पिस या थो ट्राइग्ल उसमे दिला है और दूसरा एक ट्राइगल यह दोलुपर एक सेंब बेस के आपड़ एक तो यह कर गुद आपको यह बेज बीसी मोल्ड रहे हैं कि यह बीसी के उपरा रहा है किया यह आरहा है कि इसकी पीच पादा बूडर रहे हैं A, B, C and D, B, C, ये B, C उसका common side हो गया, इसको बड़ा बड़ा, चलो आगे लेते हैं, इप A, D intersect B, C and O, अगर A, D, A, D, A, D, जो है, वो intersect करता है B, C को O point है, उसको मैंने O नाम देती हैं, चलो, show that area of triangle ABC, उसको पने show करने के बोला है, ABC और area of triangle D, B, C is equal to AO by D, ऐससा उसके ratio हमें show करने के बोला है, तो given में जो दिया हो करें लिखे लेता हो, given में उसके दिया है, triangle ABC and triangle BBC are on same base, दोनो same base के उपर है, मेरे से BC, गोगनी given में लिखनी है, true true, true, true जो करने हैं, उसको true true में लिखे लेता हूं, इसने बोला area of triangle ABC upon, area of triangle D, B, C, इसका ratio होना चाहिए, AO upon D, ऐससा उसने हमें बोला है, इसको हम लोग कैसे क्या कर सकते हैं, यह हमको देख रहे हैं, शुरु देखते हैं, करें के देखें कि कैसे हो सकता, true, अब ही, जब भी आपको कोई prove करने के लिए बोला जाएं, तो मैंने आपको बोला जाएं, कि जो prove करना है, उसके उसके उसका थोड़ा सा focus करो, इसने हमें prove करने के लिए बोला है, area of triangle ABC upon area of triangle D, B, C is equal to AO upon D, तो यहां पर मुझे इतरा समझ में आ रहा है कि मुझे area of triangle का ratio देना है, इतना समझ में आए क्या आपको? Yes sir, और area of triangle के ratio वाला हमने इक खिरम पड़ा थो, सबसे starting में, याद आया आप? Yes sir, तो उसमें हमने क्या किया था, area of triangle का formula यूज किया था, कुछ चीजे कट रही थी और उस तरह से हमने उसको solve किया, कुछ उसी तरह से में इसको भी करने बाला हूँ, जो उसने लिखा हो ना पहले लिख लेता हूँ, area of triangle ABC upon area of triangle D, B, C, इसका formula हमारा क्या होता है, half into base into height, इधर भी half into base into height, अभी यहाँ पर एक बात तुना सामें चिक करना पड़ेगा कि क्या हमें diagram की अंदर height दी हुई है, हमको diagram में height दी है क्या? No sir, no in here, वैसी condition में क्या करना पड़ेगा बताओ? Construction. Yes, हमें construction करना पड़ेगा और construction हमें क्या देगा? height दी है, so a, b, c, triangle के लिए, अगर मैं a से यहाँ पर perpendicular draw करूँ, बराबर है न? a से अगर मैंने perpendicular draw किया, भी a से ही qt या qt bc को मैं base दे सकता हूँ common में, है कि न? इसलिए मैं यहाँ से a से perpendicular draw करूँगा और similar ली, मैं यहाँ पर d से भी एक perpendicular draw कर लूँगा, बराबर है, इसको मैं एक नाम दे देता हूँ जैसे mln, और यह हमें construction पर लीखना पड़ेगा यहाँ पर construction आपे लीखो बीदर लीखना है, इसको आप रूँगे बात में लीखना है यह construction, क्या लीखोगे? draw perpendicular from a and d, a और d से हमें perpendicular draw करना है, और 20, इस क्योंको perpendicular draw कर होगे? 20, 20, समझ में आए क्या? 20, 20, अभी हम इसको जो जो बैदो जमें मादल में उसको यहाँ पर put करेंगे, तो half into base, तो half-half को यहाँ पर cancel होगे उसको लिखने की ज़रूद देंगे, अभी लिखेंगे base into height, तो base जो a, b, c का है वो है b, c, बरावर है? yes? जो base d, c, का है वो भी है b, c, वो भी आपर लेगा b, c. और height जो है a, b, c, ki height क्या है a, b, c, k, h, c, e, m, तो यहाँ पर लिखूँँगा a, m, और dbc की idea है dm तो यहाँ पे लिखना देगा dm समझ में आया है यहाँ बीसी बीसी cancel होगे मेरे पान जो बचे है उसको मैं पहले दिख लिए था area of triangle abc upon area of triangle dbc is equal to am upon dm अभी क्या कर सकते हैं अभी हमें am upon dm ऐसा मिल चुका है और मुझे चाहिए a o upon d o, to a o upon d o हम कैसे लाव सकते हैं उनको equal proof करते हैं इसको am upon dm is equal to a upon d o equal proof करते हैं इसको कैसे क्या proof कर सकोगे बताओ इसको चुके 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 ट्रैंगल से बंगरे उनको similar proof करते हैं कौन से क्यों से ट्रैंगल am o और bon दिखा के सभी को चेक करो रहा साथ am o और d o n यपि d n o अगर मैं इन तो ट्रैंगल्स को यह जो तो ट्रैंगल दिए आपको इनको मैं similar group कर दूँ अगर मेरे जो ट्रैंगल्स है उनको मैं similar group कर दूँ उनकी corresponding side का ratio इको लो जाए बड़ा बड़ा तो पेसे करोगे कों से आइंगल देना होगा आपको या कों से side दोगी बताओ पहले तो नाइंट्री टिक लिए एक अंगर हो गया हाँ और पर्टिकल्य अपको सब्सक्राइब तो यहां हमें सबसे पहला हमने एक ठिरम पढ़ा था आइंगल आइंगल ब्राइट्री अवाला तो उसी पे मैंने आपको बता जाता कि हमारे पास दो एंगल भी इक्वल है तो दोजो ट्रैंगल सिमिलर हो जाए और बहुत ही simple है आप यहां में चेक तर होगे तो यह वाला लिख लोगे दाव नियम ट्रैंगल कुन सा है A M O आड ट्रैंगल D N O A M O और D N O के अंदर हम दो क्या बोल सकते हैं आइंगल A M A O M इस इक्वार टू आइंगल D O N है ना रेजन लिख होगे पर्यक्वली ऑपोजिट आइंगल उसके बाद में दूसरा आइकम बने देंगा, आइंगल O, आइकम लिख करके, बराबर, AMO, एंगल, AMO is equal to क्या हो जाएगा, DN, 4, इसका रिजल क्या दिखोगे, इच लाइट की, दोगो आपके जो है, वो लाइट डिग्री के ही है, प्रॉर्स्रक्शन भी लिख सकते हो, उसक धुल है, डोनों आइगल कुल है, इसका मसलि बन्तल हो है, बोट ट्राइंगल है सिमीलर टु इच अतर, बढ़ाबर, क्वारस्कॉंस्डल भाद में लिख आ, です समझा है कोई दिख का है, इसका रिखा ता, कोई दिख का है, अभी हमने देखा था कि अगर हमारे पास दो ट्र तो उसके corresponding angle होते हैं उसके corresponding side का ratio एक दूसरे के साथ proportion में होता है उसके side का जो भी ratio है वो equal हो तो अभी यहां पर ratio को कुछ इस तरह से लिखो कि यह जो हमारी right hand side है यह वह आपे मिल जाया है अब है right hand side चाहिए मतलत ए ओ बाइड दी ओ चाहिए तो इसमें a by do लिख सकता हो के लिख सकता हो तो यहां पी लिखो के a upon do और दुसरा मुझे चाहिए a m m dm तो देखो यहां पे first and third इधर भी first and third same है न तो मैं यहां पी लिख सकता हो a m by dm बराव रहे है यह उसके corresponding side का ratio एक उसरी के साथ इकपल होता है यह हम जानते हैं उसी का मैं यहां पे use किया a by do is equal to a m by dm इसको मैं बोल देता हूँ equation number 2 इसको मैं बोल देता हूँ equation number 1 तो from 1 and 2 क्या बोल सकते हमको area of triangle abc upon area of triangle dbc equal to am and dm जो है वो equal है a o by do से तो मैं इसकी जगर पे इसको लिख सकता हूँ तो इस तरह से आप इस question को solve कर सकते हो एक बर shot में बिरसे revise कर देता हूँ जिनको नहीं समझा है उध्या मेरा प्रसा इस question को उसने क्या बोला है हमारे पास एक ट्रापाजियम लिया है a b c d डापाजियर a b c d में उसके डाइजोन से के साथ जॉइन कर दिया है a d and b c उसके बाद उसने बोला कि हमारे पास दो ट्राइंगल है एक है a b c ट्राइंगल दूसरा है d b c ट्राइंगल यह दोनों ट्राइंगल सेम बेस की उपर है उनसा है कॉमन बेस कॉमन बेस कॉमन बेस है बीस है और वो आपको प्रूब करने के लिए बोल भाया है कि area of triangle a b c अगर मैं area of triangle dbc के साथ ratio दूब तो वो ratio अब इसको प्रूब करने के लिए मुझे कुछ की वालूब नहीं का तो मैंने simply क्या किया area of abc area of dbc को निकालने की कोशिश करें क्योंकि बादी मुझे कुछ idea नहीं थी कि इस पर हो दिक है तो इसका आप करके देखा तो हापा बेस इंट्रोइट यहां पर एक बास समझ व नहीं कर पाओगे नुमरीकल्स कापी सारे दिये हैं आपके एक दो साइस के अंदर उसका फूर भी अदग अदग है तो सबको learn करना possible नहीं है यह आपको समझ में आना चाहिए थोड़ासा दिमाग आपको टाइम पर यूज करना होगा तो इसने हमें बगा की area निकालना है यहां में हाइड चेक और हाइड को इवन नहीं है तो इसलिए मैंने यहां में दो construction किये, construction लिख दिया है draw perpendicular from A, A से perpendicular draw करो, D से draw करो, किसके उत्वर B, C तो उसी height को या पर उसी perpendicular को मैंने यहां में यहां में consider कर लिया as a height, आप आप pencil हो गया, base common था तो भी cut हो गया, इसी height ही तो A, A, B, A कैसे ना सकते हैं, तो मैंने simply fact कि हैं इंक दोनों triangle को similar दिखा गया, और अगर दोनों triangle similar है, तो उसके corresponding side का ratio एक दूसरे के साथ proportion में होता है, उसी चिसका मैंने यहां पर उस किया, दोनों triangle को similar कैसे दिखाएगा, तो यह तो था मेरा vertical या opposite angle और यह था मेरा 90 degree वा तो दो angle की मुझे एक पर मिल गया है, तो triangle similar हो जाते हैं, उसी का मैंने यहां पर use किया, दो triangle को similar दिखा लिया, उसका reason लिख किया, angle angle test and then छूर मुझी ratio चाहिए था, वो ratio आने के लिए, A, O, B, D, O से equal होना जरूरी है, तो वो मैंने यहां पर करके देना, तो बराबर आ रह तो हमारा जो next theorem दिया है, वो है theorem number 6.8 from NCRT book, जो दिया है आपके page number 145 पे, statement पढ़ता हूँ और आपको explain करता हूँ कि इसमें action में बोलागी है, यह है right triangle, अगर हमारे पास कोई right triangle है, the square of hypotenuse is equal to some of the squares of remaining two sides, जो हमारे पास में, अगर कोई right angle triangle है, यह theorem आप कापी दिनों से use कर अगर हो तो आपके लिए कुछ नया नहीं है, पड़ इसका proof आपने कभी देखना है, वही हमको इससाल समझना है, अगर हमारे पास right angle triangle है, जैसे कि मैंने यहाँ पर किया triangle ABC, तो इस condition में हमें वो प्रूब करने के लिए बोल रहा है कि जो hypotenuse k square की value होती है, hypotenuse मतलब कोन होत तो वो मेरा hypotenuse हो जाएगा, तो AC का square equal to AB का square plus BC का square यह हमको उसने proof करने के लिए पोला है, तो उसको हमें proof करके दिखाना है, इसका use को हम 6-7 standards से कर रहा है, बट उसको हमें कैसे क्या use क्या यह हमको पता नहीं है, तो वही proof आपनोग इस साल पढ़ने वाले हैं इस theorem के हम, त तो देखें के उसको थोड़ा सबस्क्राइब लगेगा, अभी डीवन और टूपू में आपको बता लेता हो, इवन कैसे लिखोगी, बताओ ज़रा, इस नहीं हमको जो उसने दिया होता है, वो आपको यहां में लिखना है, तो क्या दिया उसने, उसने दिया है, कि ट्राइ इक का स्क्राइब खोगी, ये आपको फोडी डाइगराम करनी है, आप इस ट्राइंगल का पने नहीं से प्कूर भी नाम दे सकते बिए तो जो जो उसने दिया है, उस तरह से डाइगराम करो, उसके बाद लिखो, उसके बाद प्रूब गरवे लिखो और इसके बाद में प जिसके बाद भी आपको इक्टर साइज दी है तो भी आप गर्फ पे ट्राइब में शुरू कर दो इसी फिरांग का वाँ पे अप्लिकेशन किया है हाई-पोटनेस का square equal to side 1 square plus side 2 square जैसे exercise 6.5 देखो इसमें first question देखो side of triangle are given below determined which of dena right triangle उसमें से कौन से triangle right triangle है यापको पाइचानल ना तो simple है न कैसे पाइचार होंगे सबसे बना सबस्ञें हाइपोटेन सिल्क एक dan चलै के सब्सक्रेय तो इसमें में मैं दखो भी समझा रहा कि हईपोटेनिस स्वेगा संद्ञे me करना सबस्ट व्त पर साइपोटेनस स्वेप है अब उसने बता नहीं है है को हैटाया कोन है तो ऐसे कंडिशन में जो हमें 3 वैल्योज दी होुगी है। जैसे पॉर एक्जामबल यहाँ पे वैल्योज दी है, 1.7 cm, एक वैल्योज दी है हमको 24 cm और एक वैल्यो दी है 25 cm तो इस कंडिशन में हायपूटेलेस किसको बोलोगे? जो सबसे बड़ी साइड है, हाइपोटेनिस का स्क्वेयर करोगे कि वह आ जाएगा 625 बरबज़ देन समोग स्क्वेयर ओफ डिमेंइनिक साइट के स्क्वेयर की सब वह हमें निकालनी है और बात में इनको एकवेट करके देखना है कि क्या दुम से मारे हैं तो 7 का स्क्वेर क्या हो जाएगा? 49 24 का स्क्वेर? 576 576 तोलो नंबर मैं लिखती है बहाँ पे 625 यहाँ पे हमारा कितना है? 625 तो यहाँ पर दोगे इसको इक्रेशन नंबर 1 इसको कर दोगे इक्रेशन नंबर 2 तो क्या बोल सकते है? यहाँ से आप बोल सकते हूं है पर अगर ऐसा हो रहा है इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब क्या हुआ? रभा यहाँ पेच्छे लिख दोगे की देरफोर इस ट्रंगल है को कर आपको कि अ में पर समय के अपर टो उसको अपना जो अपना मादों इसके बाद आमाला जो नेक्स पिरेड होगा उसमें मैं आपको सबसे पहले दो घरम कर दूंगा यही पाइटाकुरस घरम वाला और उसके बाद यह वाले एक जैसे में से आपके जो भी कुश्चन्स डाउट फूल रहेंगे वो हुज आप चलेगा